तो हमारा जो टॉपिक है बहुत ही देखा जाए तो सिंपल सा टॉपिक है, एक एक करके आप समझोगे। एग्जाम में किसी टॉपिक पे क्वेश्चन भी बन सकता है, जैसे इस पे से आ गया, इस पे से तो नहीं, इस पे दो नंबर का, इस पे दो नंबर का, या फिर आपको सारे टॉपिक मिला करके एक पाँच नंबर का या छह नंबर का क्वेश्चन जो भी बनता है हमारा बन जाएगा। सबसे हाईली इंपॉर्टेंट इन सभी टॉपिक में से कोई पूछेगा कि सर हाईली इंपॉर्टेंट कौन सा टॉपिक है जिसमें एग्जामिनर का मेन फोकस रहता है, तो रियलाइजेशन एक्सपेंस। इसके ऊपर सिर्फ एक्सपेंस पे पाँच नंबर का क्वेश्चन बना सकते हैं वो। हम अभी देखेंगे भी लास्ट के दो ईयर, अगर मैं लास्ट ईयर को छोड़ दूं, एग्जाम नहीं हुआ था, उससे पहले की अगर मैं बात करूं तो काफी सारे एग्जाम में सिर्फ एक्सपेंस पे बनाया हुआ था, और एक ये है। तो हम धीरे धीरे एक एक स्टेप करके चलते चलेंगे और उसके हिसाब से हम सारा टॉपिक कवर करेंगे। सबसे पहले है ट्रांसफर की एंट्री। ट्रांसफर की एंट्री से मतलब क्या है? ट्रांसफर से एंट्री का मतलब होता है कि जो भी बैलेंस शीट में आपके एसेट्स है और जो बैलेंस शीट में आपके क्या है लाइबिलिटी, उस लाइबिलिटी को आप एक जर्नल एंट्री फॉर्मेट में कन्वर्ट करो। अब कुछ बातें याद रखना है कि किस चीज को ट्रांसफर तो करते हैं हम बैलेंस शीट में तो उसकी जर्नल एंट्री नहीं की जाती। सेम वही पॉइंट मैं रिमाइंड कराऊंगा, पहले भी मैं कई बार कराता हूं। सबसे पहले बैलेंस बीडी की हम कोई जर्नल एंट्री नहीं करेंगे। बैलेंस बीडी जितने भी है उसकी कोई जर्नल एंट्री नहीं होने वाले, जितने भी बैलेंस बीडी। और हालाँकि देखा जाए तो यहाँ बैलेंस बीडी दो ही टाइप के मिलते हैं हमें। बैलेंस शीट अगर दे रखा हो ना तो दो पॉइंट्स मिलते हैं बैलेंस शीट, एक तो पार्टनर्स कैपिटल के अंदर जाता है और एक बैंक या कैश अकाउंट में जाता है। तो बैलेंस बीडी कहां मिलेगा आपको? एक मिलेगा पार्टनर्स कैपिटल में और एक मिलने वाला है आपको बैंक के बैलेंस का। इसकी जर्नल एंट्री हम नहीं करेंगे। मैं ट्रांसफर की बात कर रहा हूं, आप सभी दिमाग में एक चीज लें, जो नीचे एडजस्टमेंट होता है ना बैलेंस शीट, उसके लिए बात नहीं कर रहा, उसके लिए मैं अलग से पॉइंट्स मैंने बना रखे हैं। तो सिर्फ आपने बैलेंस शीट जब खाली करोगे तो उसकी भी जर्नल एंट्री करनी होगी। तो बैलेंस शीट जब खाली करोगे तो जब जर्नल एंट्री करोगे तो एक तो एसेट्स होगा, तो एसेट्स की जर्नल एंट्री हम कैसे करेंगे? सारे एसेट्स जितने भी हैं, क्योंकि बैलेंस शीट से आपको निकालना है, यानी बैलेंस शीट से खाली करके उसे जीरो करना है हमें। तो बैलेंस शीट में होता है डेबिट, और अगर उसे हमें निकालना है बैलेंस शीट में से तो क्या करना पड़ेगा? क्रेडिट करना पड़ेगा। और निकाल के कहां ले जाएँगे, वहां हमें उस अकाउंट का नाम लिखना होता है, रियलाइजेशन में जाता है। तो नॉर्मली हम जो एंट्री करेंगे, पहले मैं एसेट की बता दूं, एसेट्स की बात करें तो हमारा हो जाएगा क्या, सारे जितने भी रियलाइजेशन है उसको डेबिट, realisation account डेबिट, थोड़ा शॉर्ट फॉर्म जरूर लिख रहा हूं लेकिन समझ में आएगा आपको। और नीचे सारे के सारे एसेट्स लिखेंगे। कौन कौन सा एसेट्स लिखेंगे, जैसे मशीनरी, फर्नीचर, डेटर। हाँ एक बात जरूर ध्यान रखना है, डेटर जो लिखना है ग्रॉस लिखना है। यहाँ पे हम ट्रांसफर में भी ग्रॉस ही एंट्री का एंट्री लिखने वाले हैं, ऐसा नहीं कि आप नेट, जो नेट का मतलब समझ रहे हो जो माइनस करके देता है वो नहीं लिखेंगे। क्या लिखेंगे, ग्रॉस लिखेंगे। वैसे तो लिखने को बड़े सारे एसेट्स हैं, लेकिन मैंने एग्जाम्पल लिया है, कुछ मैं ले लेता हूं। जैसे स्टॉक बोला आपने तो स्टॉक ले लिया, ये ट्रांसफर हो गया, दैट्स इट। ये एंट्री जो हमने करा है ये किस चीज की एंट्री करी है हमने, बैलेंस शीट के सारे के सारे एसेट ट्रांसफर हो गए। सारे एसेट्स में से कौन कौन से एसेट्स को ट्रांसफर नहीं किया, एक पार्टनर्स कैपिटल भी एसेट्स में हो सकता है, हमने देखा भी है, इसको भी ट्रांसफर नहीं करेंगे। एक बैंक का बैलेंस जो होता है इसको भी ट्रांसफर नहीं करेंगे बिकॉज ऑफ ये बैलेंस बीडी का पार्ट है। और साथ के साथ बैलेंस शीट में से कुछ आइटम और भी रह जाता है जिसे ट्रांसफर नहीं करते, जैसे कि आपका प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस, ठीक है, और या फिर एडवर्टीजमेंट। तो कुछ पॉइंट्स रह गए, ये तो एसेट्स हो गया, एसेट्स का सारा पार्ट नहीं हुआ, ये वो एसेट्स है जिसे बेचा जाएगा। अब कुछ एसेट्स ऐसे हैं जिसे बेचा नहीं जाएगा, वो सीधा कनेक्टेड हो जाता है पार्टनर्स कैपिटल से। तो उसके लिए क्या एंट्री करेंगे, उसके लिए हम करेंगे पार्टनर्स कैपिटल को डेबिट, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। अब सर पार्टनर्स कैपिटल में किसका करेंगे, अगर तीन पार्टनर है तो क्या तीनों को डेबिट करना है? बिल्कुल हाँ, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में जाता है ये। जैसे तीन पार्टनर है तो एक्स, वाई और जेड करेंगे, है ना, और तीनों को हम क्या कर देंगे, उठा के डेबिट कर देंगे और प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में कर देंगे। क्या क्या जाएगा पार्टनर्स कैपिटल में, एक तो जा सकता है प्रॉफिट एंड लॉस का कौन सा बैलेंस, लॉस वाला, और क्या जा सकता है, और हमारा जा सकता है एडवर्टीजमेंट सस्पेंस। ये हमारा लो हो गया, एसेट्स हमारा कंप्लीट, बैलेंस शीट का हमने एसेट साइड पूरा कंप्लीट कर लिया। अब रही बीइंग की बात, बीइंग में लिखा जाएगा, बीइंग में लिखेंगे, जैसे मान लीजिए जितने भी एसेट्स है ना, ये सारा एसेट्स का पहले आप अमाउंट लिख लेना, समझ पा रहे हो आप, सारे एसेट्स का अमाउंट हमने लिख लिया और इसी सबको टोटल करके इकट्ठा लिखना है डेबिट में, समझ गए। सेम यहां क्या करोगे, जितने भी क्रेडिट है इन दोनों को पहले जोड़ लोगे और उसी को पीएसआर पार्टनर्स कैपिटल में बांट दोगे। हालांकि इसकी आप अलग-अलग एंट्री भी कर सकते हो, partners capital to profit and loss, और एक और कर सकते हो partners capital to advertisement suspense. Being में क्या लिखेंगे, all asset transfer to realisation account.
ऑल एसेट या sundry assets transfer to realisation, simple. और इस वाले में बीइंग क्या लिखेंगे? लॉसेस है तो losses distribute in the partners in profit sharing ratio. और अगर एडवर्टीजमेंट सस्पेंस है तो उसको भी ऐसे ही लिख देंगे, advertisement suspense distribution between the partner in the profit sharing ratio. तो यहाँ पे बीइंग आ जाएगा। तो मैं, हम क्या सीख रहे हैं, हम जब कभी भी बैलेंस शीट से ट्रांसफर करते हैं तो उसकी जर्नल एंट्री सीख रहे हैं। तो मैंने सबसे पहले किस चीज की जर्नल एंट्री खत्म कर दी? एसेट्स की। समझ में आ गया एसेट्स। अब लाइबिलिटी को भी ट्रांसफर करना होता है। तो अगर मैं लाइबिलिटी की इस साइड में बात करूँ, मैं यहाँ जरूर लिख रहा हूँ लेकिन इसका पार्ट नहीं है ये, अभी इसी को लेके चल रहे हैं, फिर इस पे आएँगे, ठीक है ना। लाइबिलिटी की बात करें तो लाइबिलिटी को भी बैलेंस शीट से निकाल के बाहर करना है, हटाना है। जब हमें लाइबिलिटी को बैलेंस शीट से निकाल के बाहर करना है तो लाइबिलिटी क्रेडिट होता है। तो अब निकालने के लिए, ट्रांसफर करने के लिए क्या करना चाहिए हमें? डेबिट करना चाहिए। तो लाइबिलिटी में क्या-क्या हो सकता है? क्रेडिटर, बिल्स पेबल, लोन हो सकता है, पार्टनर का लोन नहीं होगा, और अदर लोन। मैंने यहाँ पे लिखा, ये सारा डेबिट कर दिया मैंने इसको, और टू कहाँ भेज देंगे? टू realisation account. ये लो, हमारा लाइबिलिटी भी यहाँ से ट्रांसफर हो गया। कुछ बच्चे पूछ सकते हैं सर अनरिकॉर्डेड एसेट्स तो लिखा नहीं, वो भी लिखेंगे क्या यहाँ पे? अरे अनरिकॉर्डेड एसेट्स तो बैलेंस शीट में होगा ही नहीं, तो कहाँ से ट्रांसफर कर सकते हैं? अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी भी बैलेंस शीट में होगा ही नहीं, तो कहाँ से ट्रांसफर करेंगे? तो ये तो सिर्फ उसी आइटम को हम ट्रांसफर कर सकते हैं जो कि हमारा पहले से बैलेंस शीट में है ऑलरेडी, ठीक है। अब बात करते हैं साथ के साथ बीइंग क्या होगा? बीइंग होगा लाइबिलिटी या सन्ड्री लाइबिलिटी ट्रांसफर कर दिया, टीएफ लिख दिया मैंने, टू रियलाइजेशन। अब कुछ एक ऐसे लाइबिलिटी है जो पार्टनर के बीच में डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाते हैं, जैसे क्या-क्या, प्रॉफिट एंड लॉस का प्रॉफिट का बैलेंस दे रखा हो लाइबिलिटी में, और वर्क मैन कंपनसेशन रिजर्व दे रखा हो, और जनरल रिजर्व हो। ये सारे वो चीजें हैं जिन्हें हमें पार्टनर्स के कैपिटल में बांटना है। तो जब कभी भी क्वेश्चन में मैं लिखूं ना पार्टनर्स कैपिटल, तो ये समझ जाना सभी में बटेगा रेशो में। किसमें बटेगा? सब में। अगर दो पार्टनर है तो दोनों, इन सबको टोटल करेंगे, दोनों में बांट देंगे। दूसरा ऑप्शन आपके पास यह भी बचता है कि इंडिविजुअली भी बांट सकते हो आप हर किसी को, ठीक है ना। तो पार्टनर्स कैपिटल में हमारा आ जाएगा, तीनों में बट गया। तो लाइबिलिटी अभी खत्म नहीं हुआ, लाइबिलिटी में अभी कुछ बच गया क्या? पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट का बैलेंस, यही होगा ना। देखो आपने याद करो, थोड़ा सा मेमोराइज करो, क्रेडिटर भी देखा, बिल्स पेबल भी देखा, और उसके बाद पार्टनर्स का कैपिटल भी देखा, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व, तो ये सब तो लिख दिया, लेकिन पार्टनर्स का जो बैलेंस है वो किसमें कन्वर्ट होता है? बैलेंस बीडी में, तो उसकी जर्नल एंट्री हम करेंगे ही नहीं, ठीक है ना, जैसे कि मैंने यहाँ लिखा। अब एक पॉइंट और रह गया, पार्टनर्स का लोन, उसको भी ट्रांसफर करना है। तो मैंने बताया था पार्टनर्स के लोन के लिए आप क्या प्रिपेयर करोगे, लोन का अकाउंट। तो उसका जर्नल एंट्री जो पार्टनर्स का लोन रह गया, यहाँ पे स्पेशली लिख देता हूँ मैं, पार्टनर्स का लोन, इसकी जर्नल एंट्री जो हम करेंगे वो करेंगे, लोन खत्म करना है वहाँ से। जैसे मान लेते हैं उसके अंदर गिवन है आपका एक्स का लोन, वाई का लोन, व्हाटएवर नेम गिवन हो, तो यहाँ पे होगा एक्स, या फिर सिंपली हम कर सकते हैं इसको पार्टनर, या एक्स का है तो एक्स लोन अकाउंट डेबिट। अब एक्स लोन अकाउंट डेबिट का मतलब बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में जो था उसे निकाल लिया है और इसे भेज देंगे हम to loan account, loan account, to loan account, ठीक है ना। कहाँ पे प्रिपेयर कर लिया हमने लोन। एक और ऑल्टरनेटिव है जो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, आप चाहें तो टू लोन अकाउंट की जगह पे आप लिख सकते हैं पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। मैंने और लिखा है तो इसका मतलब आप टू लोन करके भी एंट्री को खत्म कर सकते हैं और पार्टनर्स कैपिटल को भी लिख के, अगर एक्स का है तो एक्स कैपिटल लिख देना आप, ठीक है ना। बीइंग क्या होगा, loan transfer, being loan transfer to capital account या लोन अकाउंट कर सकते हो, या तो लोन अकाउंट करो या कैपिटल अकाउंट। ये कौन सा लोन है बताओ? नहीं, लाइबिलिटी वाला है, ये पार्टनर का लोन है। अगर मैंने बताया था, याद है, अगर उसकी वाइफ का लोन हुआ तो, तो इसी के अंदर इनकॉर्पोरेट कर देंगे, यहीं पे हो जाएगा एंट्री में, ठीक है ना। बैंक का लोन हुआ तो, तो भी इसी में इनकॉर्पोरेट हो जाएगा, उसके लिए कोई लोन अकाउंट बनाने की जरूरत। तो ये हमारा सारा का सारा ट्रांसफर की एंट्री है। सपोज करो जो हम क्वेश्चन करते हैं फुल फ्लैश जिसमें सब कुछ होता है आपका, अगर उसमें बोला जाए लेजर मत बनाओ, पास नेसेसरी जर्नल एंट्री, देन आपको पहली एंट्री तो यही करनी पड़ेगी। उसके बाद हम एडजस्टमेंट की एंट्री करेंगे, जो कि मैंने आगे पॉइंट्स बनाए हुए हैं सेकंड नंबर पे। हाँ पूछिए, क्या पूछना है?
एसेट्स में अगर लोन दे रखा हो तो?
एसेट्स में अगर लोन है तो वो भी पार्टनर्स कैपिटल में जाएगा, अच्छा पॉइंट है। एसेट्स में लोन होगा तो वो हम रियलाइजेशन में नहीं भेजते, तो चलो मैं यहाँ लिख देता हूँ, इन केस हो सकता है एसेट्स में लोन हो पार्टनर का, है ना। अगर एसेट्स में लोन हुआ पार्टनर का तो कहाँ पहुँच जाएगा, ये भी हमारा चला जाएगा पार्टनर्स कैपिटल में। तो एंट्री कैसे करेंगे अगर पार्टनर्स कैपिटल में चला जाएगा तो हम यहाँ पे पार्टनर्स का कैपिटल डेबिट कर देंगे और टू पार्टनर पार्टनर का लोन। बीइंग क्या लिखोगे? Partners loan transfer to capital account, ठीक है ना। तो ये पूरा का पूरा हमारा ट्रांसफर का जर्नल एंट्री हमने किया है। फटाफट से आप नोट कर लीजिए स्टेप बाय स्टेप, जैसे पेजेस में जगह मिलता है बीइंग भी लिखिए। इसके बाद हम पता है क्या करेंगे, एसेट्स और लायबिलिटी,
प्रोविजन और आईएफआर जो होता है उसके नहीं हो गए।
प्रोविजन और आईएफआर, चलो उसकी भी एंट्री कर देते हैं। प्रोविजन और आईएफआर, आईएफआर होता है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व और प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स या प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन। आप रियलाइजेशन याद करो, सबसे पहले तो अगर मैं पूछूं कि प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स क्या होता है तो ये लाइबिलिटी होता है जी, ठीक है ना। तो अगर हमें एसेट साइड में जो माइनस करके दे रखा है उसकी एंट्री की बात करूं तो आप कर सकते हो पीएफडी और या फिर आप कर सकते हो आईएफआर और टू चला जाएगा रियलाइजेशन। एक ये पॉइंट रह गया था उसे भी कर लिया हमने, ठीक है। यानी जो आपने बाय साइड में सबसे टॉप पे लिख देते हैं उसकी एंट्री ये करते हैं प्रोविजन और पीएफडी। तो पहले इस चैप्टर को करने के लिए हमने पहले लेजर वाला पार्ट कवर कर लिया ताकि इजीली समझ में आ जाए। अगर मैं पहले जर्नल करवाता ना तो आपको दिमाग में ये भी समझ नहीं आता जल्दी से, जर्नल वाले केस में आपको पता नहीं चलता ये कहां से एंट्री आ रहा है नहीं आ रहा। इसलिए इस चैप्टर में सबसे पहले हम क्या करते हैं, लेजर कर लेते हैं, जिससे आपको ना बिल्कुल क्लियर हो रहा होगा यहां जा रहा है तो इसकी एंट्री ये हो रही है, रियलाइजेशन के टू में गया था इसलिए इसकी एंट्री ये हो रही है। तो थोड़ा जर्नल एंट्री इजी हो जाता है अगर हम पहले लेजर वाले पार्ट को करते हैं। तो नोट करिए इसको, फिर हम अगले पॉइंट पे चलेंगे। नेक्स्ट पॉइंट, एसेट सोल्ड या लाइबिलिटी पेड। अब एसेट सोल्ड और लाइबिलिटी पेड दो तरीके से हो सकता है हमारा। मेजरली या तो हम कैश में या फिर बैंक, जो व्हाटएवर नेम कॉल कर लो और जो क्वेश्चन में बोले, मैं दोनों को एक ही मान के चलता हूं फिलहाल के लिए, क्योंकि कुछ नहीं बोला जाए तो आप कैश अकाउंट भी कर देते हो और बैंक अकाउंट, आपकी इच्छा है। दूसरा, ये लाइबिलिटी एसेट सोल्ड पता है कैसे हो सकता है, बाय पार्टनर, यानी taken by, taken by partner, taken by partner हो सकता है। सिंपली दो ही पार्ट हो सकते हैं, तीसरा नहीं है। अब सर जब कैश या बैंक में बिकेगा तो कैसे एंट्री करेंगे और पार्टनर्स ले जाएगा तो कैसे एंट्री करेंगे? एडजस्टमेंट बिल्कुल सेम होगा, 50% assets, 30% assets realise as a 20% profit, जो कि गिवन होता था हमें, ठीक है ना। उस एडजस्टमेंट की अगर मैं कुछ पॉइंट्स लिखूं तो मैं यहां लिख देता हूं दो चार एडजस्टमेंट जिससे आपको ईजीएस्ट रहे। मैंने लिखा कि debtor, debtor realise rupees fifty thousand. Simple लिख दिया मैंने, डेटर पचास हजार रुपए का बिका, पास नेसेसरी जर्नल एंट्री। दूसरा पॉइंट मैंने लिखा stock taken by Ram rupees three thousand. Ram ने तीन हजार रुपए का स्टॉक क्या कर लिया, टेकन कर लिया। तीसरा एडजस्टमेंट मैंने यहां पे लिख दिया Mrs X loan paid by Mister X. जो मिसेस एक्स का लोन है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी मिस्टर एक्स ने ले लिया पेमेंट करने का, रुपीस कितने का है, रुपीस मैं मान लेता हूं पांच हजार रुपए। फोर्थ एडजस्टमेंट मैंने कहा creditor paid paid in full amount. देखो यहां पे हमारे पास बैलेंस शीट है नहीं, तो इसलिए मैं जो भी अमाउंट है वो मैं पूरा ही लिख रहा हूं। अब कोई ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि सर अगर कोई क्रेडिटर डेटर को सेटल कर रहा है तो उसके लिए मैंने अलग टॉपिक ही बनाया है, ठीक है ना, उसके लिए प्रॉपर मैंने टॉपिक ही अलग कर दिया ताकि आपको अच्छे से सारी बातें समझ में आ जाए। तो यहां पे स्ट्रेट फॉरवर्ड होगा, एसेट्स बेच दिया पार्टनर। अब हम बात करते हैं एसेट्स, दो एंट्री है, दोनों एंट्री करके दिखाऊंगा और सारी एंट्री उसी टाइप से होंगी। पहला है डेटर रियलाइज हुआ, तो डेटर रियलाइज जब भी होगा ना तो हमारे पास पैसा आएगा और रियलाइजेशन में बाई साइड में लिख देते हैं, है ना। तो एंट्री जो होना है, फर्स्ट एंट्री की बात करें, या तो मैं करूंगा bank account, bank account debit to realisation. अब भले ही यहां पे डेटर बिका है, काफी सारे बच्चों का क्वेरी होता है सर डेटर अगर रियलाइज हुआ है तो एंट्री के अंदर डेटर तो आया ही नहीं। तो मैं आपको समझाऊं एक बात, अगर आपको याद हो, आपने बैलेंस शीट से तो डेटर को निकाल के जीरो कर चुके हो ना, ट्रांसफर जब किया तो जीरो हो गया, तो अब कहां से डेटर का नाम आएगा। हाँ, डेटर रियलाइज जो हुआ है ना वो कहां लिखेंगे, बीइंग में, being debtor realise, debtor realise rupees, जैसे मेरे एग्जाम्पल में है पांच हजार, तो मैंने यहां पांच हजार लिख दिया। अब कुछ बच्चे थोड़ा सा क्या करते हैं, क्वेश्चन में लिखा था डेटर स्टॉक अलग अलग एडजस्टमेंट था, तो ट्रांसफर वाले में हमने इकट्ठा तो कर दिया था, लेकिन जब एडजस्टमेंट की बात आ जाए तो हम एक साथ एंट्री नहीं कर सकते, क्योंकि हमें बीइंग लिखने में बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। मान लो पांच एसेट्स है, तो मैं तो बीइंग लिखूंगा, बीइंग डेटर रियलाइज पांच हजार एंड स्टॉक रियलाइज तीन हजार एंड आपका मान लेते हैं बिल्डिंग रियलाइज, तो बहुत लंबा हो जाएगा। इसलिए हर एक एंट्री को अलग अलग करना है आपने, एक एंट्री एक नंबर का पूछा जाएगा एग्जाम में, ध्यान रहे। तो ये मेरा डेटर रियलाइज हुआ। खास बात मुझे क्या बताना है कि डेटर रियलाइज हुआ लेकिन जर्नल एंट्री में कहीं भी डेटर शब्द का इस्तेमाल नहीं हुआ। हाँ, बीइंग में जरूर लिखेंगे हम, सेम ऐसे पार्टनर्स टेकर ओवर क्या कर रहा है, स्टॉक, स्टॉक का नाम नहीं आएगा इसमें। इसमें नंबर दो, पार्टनर्स जब भी टेकन करेगा तो partners capital,
Realization.
Partners capital to realisation, समझना है आपने इस बात को, टू रियलाइजेशन। अमाउंट था तीन हजार, मैंने तीन हजार लिख दिया। अब बीइंग में क्या लिखेंगे, being stock
Take over by
taken over by Ram, simple सी बात है, ठीक है। यानी मैंने पार्टनर्स कैपिटल लिखा, हालाँकि मैं यहाँ राम्स कैपिटल कर देता हूँ, ये लो, ठीक है ना, राम का कैपिटल। तो सिंपली देखो, मैं बताना ये चाहता हूँ कि जब कभी भी एडजस्टमेंट में किसी भी एसेट्स को बेचते हैं ना, या कोई ले जाता है, तो उस एसेट्स का नाम जर्नल एंट्री में नहीं आता, कहाँ पे आता है, बीइंग में आता है। मैंने कहा जी बिल्डिंग बिका जर्नल एंट्री करो, तो bank account debit to realisation. Stock बिका जर्नल एंट्री करो, bank account debit to realisation. क्योंकि होता क्या है जनरली, जब आप एसेट्स बेचोगे तो बैंक में पैसा आएगा या कैश में आएगा, तो उसको डेबिट करिए, और आप इसे रियलाइज कर रहे हैं तो realisation account की हेल्प लेंगे आप। समझ में आ रही है बात आपको? तो मैंने ये चार टॉपिक लिखा है और ज्यादा से ज्यादा चांसेस है इसी चार टॉपिक में से पाँच नंबर का क्वेश्चन बनेगा। एक क्वेश्चन इसका बन, दो क्वेश्चन इसके बन गए, एक इसका बन गया, हो सकता है या तो दो इसके बन गए, एक इसका बना देंगे एग्जामिनर और दो इसके बना देंगे, तो पाँच नंबर का इसी में से क्वेश्चन आएगा आपका। आगे गिवन है टेकन बाय द पार्टनर, ठीक है, ये तो मैंने किसके लिए कर दिया, एसेट्स के लिए। ये किसका एग्जाम्पल है, टेकन बाय द पार्टनर का। मैंने हालाँकि इधर किया, लेकिन मैं ये चाह रहा हूँ कि एसेट्स एसेट्स को एक साथ कर देता हूँ और लाइबिलिटी को एक साइड, ताकि आपका नोट्स भी अच्छे से बन जाएगा, है ना। तो एसेट्स का एक साइड कर दिया, दूसरे साइड में किसके एग्जाम्पल ले लेता हूँ, लाइबिलिटी का। तो लाइबिलिटी की हम बात करते हैं तो सबसे पहला पॉइंट है कि मिसेस एक्स का लोन जो था मिस्टर एक्स ने पेमेंट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली, है ना। तो यहाँ पे अगेन हम क्या करेंगे, जब कोई पार्टनर कोई भी लाइबिलिटी पे करता है तो उसका कैपिटल बढ़ जाता है, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में हम यहाँ पे जो करने वाले हैं उसको कैपिटल को बढ़ा देंगे और एंट्री होगा realisation account डेबिट, ध्यान रहे, और टू आपका X capital, to X capital, amount आ जाएगा पाँच हजार। बाकी डेबिट वेबिट सारे फॉर्मेटिंग वगैरह वही है, वो फॉर्मेट आपने लिखना है। मैं तो यहाँ व्हाइट बोर्ड पे सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, बाकी फॉर्मेट तो जो ग्यारहवीं क्लास में सीखा था वही रहेगा जर्नल एंट्री का। बीइंग, बीइंग क्या है हमारा, बीइंग लिखेंगे Mrs X
Loan paid by
Loan paid by mister X. Clear, समझ में आया? एंट्री देखो, लाइबिलिटी साइड में हम लाइबिलिटी का पेमेंट कर रहे हैं, लेकिन एंट्री में लाइबिलिटी का नाम नहीं आएगा। पेमेंट किस वे में हो रहा है वो आएगा। अगर पार्टनर्स कर रहा है तो पार्टनर्स के कैपिटल को क्रेडिट करिए कि, और देखिए एसेट्स के केस में क्या था, पार्टनर्स का कैपिटल क्या हो रहा था, डेबिट। इस केस में क्या हो रहा है, क्रेडिट। अगला है creditor paid full amount to one thousand rupees. मैंने कहा क्रेडिटर को एक हजार रुपए का हमने पेमेंट कर दिया है सिंपली। तो अगर क्रेडिटर को हमने पेमेंट किया है तो यहां पे रियलाइजेशन क्रेडिटर का नामो निशान नहीं आएगा, और पेमेंट करेंगे तो हमारा कैश क्या होगा, क्रेडिट। तो यहां पे आ जाएगी एंट्री हमारा realisation account debit to cash, या फिर मैंने बैंक से लिया है तो मैं बैंक ले लेता हूं। ज्यादातर बच्चे ना जल्दी में, देखो दो रीजन हो सकते हैं, या तो उनको पता ही नहीं था इसलिए गलत कर दिया, इसने कर दिया क्या, creditor account debit to cash, बोले क्रेडिटर खत्म हो गया टू कैश। भाई क्रेडिटर खत्म नहीं करना, वो ट्रांसफर के टाइम पे खत्म हो चुका है क्रेडिटर। अगर आपने दोबारा से डेबिट किया क्रेडिटर तो आप दो बार क्रेडिटर को आप डेबिट कर रहे हो। एक बार डेबिट कर दिया ट्रांसफर के टाइम पे, एक बार डेबिट कर दिया आपने पेमेंट के टाइम पे, तो इसका मतलब आपका कॉन्सेप्ट ही गलत हो गया पूरा वो तो, ठीक है ना। तो यहां पे आ जाएगा realisation account डेबिट, और realisation account डेबिट की बात करें तो कितने रुपए आ जाएंगे आपके, एक हजार, और यहां पे आ जाएगा
एक हजार एक हजार
एक हजार रुपए, और बीइंग क्या लिखेंगे,
Being creditor paid by bank
creditor paid rupees one thousand, ठीक है। यहां पे वो भी हो सकता है कि मान लेते हैं मेरा एक लाख रुपए का बिल्डिंग है, क्वेश्चन में गिवन हो सकता है एक लाख रुपए का बिल्डिंग है, टेन परसेंट डिस्काउंट पे रियलाइज कर दिया। अब क्वेश्चन रेज होता है सर हम किसकी जर्नल एंट्री करें, तो टेन परसेंट डिस्काउंट पे रियलाइज किया तो आपने नब्बे का बेचा होगा, क्या बेचा आपने, बिल्डिंग। जर्नल एंट्री क्या करेंगे, बैंक अकाउंट डेबिट, पैसा आएगा। ध्यान रखना, आप ऐसे ध्यान रख सकते हो कि पैसा अगर आ रहा है तो डेबिट हो जाएगा कैश और रियलाइजेशन से मैच करेंगे, और अगर पेमेंट हो रहा है तो कैश क्रेडिट होगा, रियलाइजेशन से मैच करेंगे। अगर एसेट्स पार्टनर लेके जाता है, अगर एसेट्स पार्टनर लेके जाता है तो कैपिटल को डेबिट करेंगे, रियलाइजेशन से मैच करेंगे। अगर लाइबिलिटी पार्टनर पेमेंट करता है तो पार्टनर्स के कैपिटल को क्रेडिट करेंगे और रियलाइजेशन को डेबिट करेंगे। यानी यहां पे उस एसेट्स या उस लाइबिलिटी का कोई रोल नहीं है जर्नल एंट्री में, वो बीइंग में लिखा जाएगा। समझ में आई बात आपको? तो ये वाला पार्ट भी हमने कर लिया खत्म, इसको भी फटाफट से एक बार नोट करिए, फिर हम आएंगे अगले वाले पॉइंट के ऊपर।
भैया छुट्टी नहीं होगी।
तो अब देखते हैं हम कि एसेट्स और लाइबिलिटी के अंदर जो पहले वाला पॉइंट था वो क्या था कि आपके बैलेंस शीट के एसेट्स में एसेट्स है और लाइबिलिटी में लाइबिलिटी और उस पर एडजस्टमेंट है। अब अनरिकॉर्डेड एसेट्स और अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी, वैसे डाउटफुल होना नहीं चाहिए, ये एक्स्ट्रा पॉइंट है, वैसे जिस, जिसने समझा है उसे समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन क्या कहता है, वन अनरिकॉर्डेड एसेट्स फाउंड 600, एक अनरिकॉर्डेड एसेट्स है फाउंड हुआ 600 का, which was taken by the Z 450। तो अब एंट्री जो करेंगे वो करेंगे हम 450 से। अब एसेट्स दो तरीके से ही बिक सकते हैं, या तो पार्टनर्स ले जा सकता है या फिर आपका क्या हो सकता है नॉर्मल रियलाइज हो जाए। यहाँ पार्टनर ले गया है। अगेन कोई भी एसेट्स या लाइबिलिटी की जब हम रियलाइजेशन की बात करते हैं या पेमेंट की बात करते हैं तो उस एसेट्स का नाम नहीं आएगा। एंट्री होगा या तो बैंक या पार्टनर्स कैपिटल के नाम से, ठीक है, और रियलाइजेशन से मैच करना होगा। तो पहले एंट्री की बात करें तो आप सोचो क्या हो सकता है, बता सकते हो इसकी एंट्री क्या कर सकते हैं हम पहले वाले की।
जेड्स कैपिटल।
पहले वाले की हम करेंगे जेड कैपिटल,
भैया इसमें तो एसेट का नाम आएगा ना।
नहीं नहीं जेड कैपिटल अकाउंट डेबिट, मैं वही चीज लिख रहा हूं, चलो अच्छा है मैंने लिख दिया नहीं तो कंफ्यूज होते। टू रियलाइजेशन, अल्टीमेटली आप realisation account को याद करिए, रियलाइजेशन में अनरिकॉर्डेड एसेट्स भले ही है लेकिन लिखोगे तो बाय जेड कैपिटल ना, तो वहां से एंट्री भी ट्रांसफर करोगे तो जेड कैपिटल अकाउंट डेबिट और यहां अमाउंट जो आएगा 450 being
Unrecorded asset.
unrecorded assets, asset taken by Z, simple. अगर यही बोलता, आप मुझे जवाब देना, अगर यही एसेट्स के बारे में कहता है कि ये हमने मार्केट में रियलाइज कर दिया है 450 का ही, तो एंट्री क्या हो जाता?
Bank bank
bank अकाउंट, देखो कुछ बच्चे गलत भी बोल रहे हैं भीड़ में, तो बैंक अकाउंट डेबिट, ध्यान देना <laughs> बैंक अकाउंट डेबिट मैंने समझाया, ध्यान रखना है, बार बार मेमोराइज करना है आपने कि भाई जब एसेट्स बिक रहा है तो बैंक डेबिट होगा, bank account debit to realisation. दोनों बातें बता दी, अगर पार्टनर ले गया तो एंट्री सामने है, अगर पार्टनर नहीं ले जाता वो मार्केट में रियलाइज होता तो bank account debit to realisation. Liability का हमने पेमेंट कर दिया क्वेश्चन में, हालांकि बोला नहीं पेमेंट करने को, लेकिन हमें पता है कि बोले या ना बोले लाइबिलिटी का तो पेमेंट, तो लाइबिलिटी का पेमेंट करेंगे तो एंट्री क्या करेंगे, इसकी second entry
Account debit to bank account.
realisation account debit to, इधर ध्यान दे इधर, realisation account debit to, same question में थोड़ा सा मैं चेंजेस करना चाहूंगा कि unrecorded liability 6000 payment by the mister X कर देते हैं, तो एंट्री यहां पे रियलाइजेशन डेबिट होगा और टू बैंक की जगह पे क्या होगा,
Bank छह हजार भैया।
एक्स का जो भी कैपिटल है वो आ जाएगा और बीइंग हम लिख लेंगे कि हमारा अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी पेड हो गया, ठीक है ना, अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी पेड कर लिया। यानी आप सिंपली अगर कॉमन सेंस अगर दिमाग लगाओ ना आप, तो अगर पार्टनर ले जाता है, रियलाइजेशन अपनी जगह पे फिक्स है, अगर एसेट्स की बात आएगी तो रियलाइजेशन क्रेडिट होगा और लाइबिलिटी पेमेंट की बात होगी तो रियलाइजेशन डेबिट होगा, है ना, एसेट्स की बात में। अब मुद्दे की बात है, अगर बैंक कैश है तो दूसरे साइड मैच कर देंगे बैंक कैश से। अगर यहाँ पे देखो बैंक है तो बैंक कर दिया, अगर पार्टनर्स कैपिटल होता तो पार्टनर्स कैपिटल। रियलाइजेशन के जगह को आप हिला नहीं सकते। एसेट्स होता है हमारा, एसेट्स को पेमेंट करना है हमें, एसेट्स को बेच, सॉरी एसेट्स को बेचना है, तो एसेट्स अगर हुआ, एसेट्स की बात चल रहा है तो दिमाग में एक चीज छोटी सी बात ट्रिक रखना कि एसेट्स की बात हो रहा है तो रियलाइजेशन तो क्रेडिट हो जाएगा। अब ये चेक करो, पार्टनर ले जा रहा है तो पार्टनर्स को डेबिट कर दो, पार्टनर नहीं ले जा रहा बैंक को डेबिट कर दो, सिंपल सी बात है। सेम ऐसे लाइबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, लाइबिलिटी के केस में रियलाइजेशन तो डेबिट होगा ही होगा। अगर आप भूल भी जाओ तो सोचना एसेट डेबिट होता है रियलाइजेशन क्रेडिट होगा, लाइबिलिटी क्रेडिट होता है तो रियलाइजेशन डेबिट होगा। अगर आपने इसका स्टैंड देख लिया कि कहां होने वाला है, उसके बाद तो सिंपली आप कर सकते हो रियलाइजेशन आपका डेबिट और टू, अगर पेमेंट किया है तो बैंक और पार्टनर्स ले गया तो टू पार्टनर्स कैपिटल। तो हमने अभी दो टॉपिक्स को पूरी तरीके से कवर कर लिया, अभी सेटलमेंट वाला हुआ ही नहीं है। तो आप फटाफट से इन दोनों पहले इस पॉइंट्स को भी उसी के नीचे कंटिन्यू में नोट करिए इसको भी।
एक क्वेश्चन में था कि पार्टनर टेक एसेट फॉर कैश, तो बैंक आएगा ना उसमें।
हाँ बिल्कुल, अगर पार्टनर्स कोई भी एसेट्स, क्वेश्चन क्या है कि पार्टनर जो एसेट्स ले रहा है वो कैश में ले जा रहा है, बोला कि इन्वेस्टमेंट पार्टनर को सोल्ड कर दिया गया तो वो बैंक से ही एंट्री आएगा आपका, ठीक है ना।
देख ले भाई, लिख ले।